पती से तलाक ले चुकी हैं अधिती राव हेदरी खूबसूरती के चलते हैं सुपर हिट आज बलिवोड की खूबसूरत अभिनेत्री अधिती राव हेदरी का जन्म दिन है आज अधिती अपना 34 वा जन्म दिन मना रही है वह एक बेहतरीन अभिनेत्री मानी जाती है और उन् लंगाना के एक शाही परिवार में पैदा हुई अभिनेत्री हैं। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा आंधर प्रदेश में की और उसके बाद उन्होंने दिल्ली के लेडी श्री राम कॉलेज से सनातक किया। हाला की बहुत कम लोग जानते हैं कि अधिती अपनी मा विद्याराव और पिता इहसान हैदरी दोनों के उपनाम का उप्योग करती हैं। अधिती के करियर की बात करें तो उन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत साल 2007 में की थी। उनकी पहली फिल्म एक तमिल फिल्म और उनका नाम श्रिंगाराम था। फिल्म ने तीन राश्ट्री पुरसकार जीते। वैसे अधिती को बॉलिवुड में पहला ब्रेक राकेश ओम प्रकाश महवरा की फिल्म दिल्ली 6 2009 में मिला। वैसे अगर आपको याद है कि वे इस फिल्म में एक सहायक अभिनेत्री थी लेकिन फिर भी उन्हें काफी पसंद किया गया। अधिती को अपनी असली पहचान 2011 की फिल्म ये साली जिंदगी और रॉकस्टार से मिली। उन्होंने इन दोनों फिल्मों में काम करके सब का दिल जीत लिया था। हाला कि अधिती खुद बताया है कि ये साली जिंदगी मे वेह 22 बार चूमा और रिस्क की विज़े वेह एक लंबे समय के लिए सुर्खियों में भी था वैसे अदिती एक बेहतरीन डांसर भी है शी ने 6 साल की उम्र में शास्त्रे नित्य भरतना ट्यम करना शुरू कर दिया था अब शादी के बारे में बात करते हैं यह वर्ष 2009 में बताया गया था कि उन्होंने सत्य डीप मिश्वा से शादी की है लेकिन यह शादी लंबे समय तक नहीं चली दरसल साल 2013 में एक इंटर्व्यू में उसने स्विकार किया कि अब उसका तलाक हो चुका है अभी हम अदेती को जन्म दिन की बहुत बहुत शुब काम नाय देते हैं